सिंधिया साहब नमस्कार।
नमस्कार।
आज जिस आप कुर्सी पर बैठे हैं उस मंत्रालय को आपके पिता ने भी संभाला था लगभग लगभग तीस साल पहले। आज जब हम बात कर रहे हैं तो बदलाव कितना है?
देखिए, उन्होंने ये मंत्रालय संभाला था मेरे पूज्य पिताजी ने उन्नीस सौ इक्यानवे से तिरानवे तक, आ, दो ढाई साल पहले। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपने यहाँ आमंत्रित किया और आ, आपके द्वारा दर्शकों को भी मैं आ, नमस्कार करना चाहता हूँ और आप सबको भी। आ, दो साल उन्होंने ये मंत्रालय का प्रभार संभाला था और उस समय आ, भारत में एक क्लोज स्काई पॉलिसी थी और उन्होंने एक बहुत बड़ा परिवर्तन लाया था। उस समय एक ओपन स्काई पॉलिसी निर्मित की थी जिसके आधार पर निजी क्षेत्र के कई नागर विमानन कंपनियां स्थापित हुई थी देश में, जिसमें से कई आज भी सेवारत हैं। तो बहुत बड़ा बदलाव लाया था। तो आ, मैं समझता हूं कि जब आज वो उस जिम्मेदारी और उस कुर्सी पे मैं बैठा हूं तो एक तरीके से जो प्रधानमंत्री जी ने और BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने एक भरोसा जताया है, उस भरोसे पे मैं खड़े उतरूं। चुनौतीपूर्ण समय है नागर विमानन क्षेत्र के लिए, केवल भारत में नहीं लेकिन पूरे विश्व में। पर पिछले चार महीनों में हमने बहुत तीव्र गति से कार्य किया है एक सामान्यता इस वातावरण में तैनात करने के लिए, ताकि हमारे यात्रियों को भी सुगमता से और सरलता से ये सेवा उपलब्ध हो पाए। और कई नए कीर्तिमान हमने स्थापित किए हैं। डोमेस्टिक ट्रैफिक को 100% तक हम लोगों ने नॉर्मलाइज कर लिया है। 18 अक्टूबर को 100% कैपेसिटी हो चुकी थी।
कोरोना का एक नया वेरिएंट जो है ओमिक्रॉन वायरस, वो दुनिया भर में काफ़ी दहशत फैला रहा है और ये हमारे देश के लिए भी चिंता का विषय है। इस पर आप क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि इसको लेकर बड़ा सारा कंफ्यूजन है। फ्लाइटें आएंगी, रोकी जाएंगी, स्थिति कैसी होगी?
देखिए, ये एक ऐसी महामारी है जो विश्व के किसी देश ने पिछले 100 सालों में सामना नहीं किया था। पहला अल्फा वेरिएंट आया, जो अल्फा वेरिएंट के समय में मैं भी संक्रमित हो गया था पहले पहले दिनों में। फिर डेल्टा वेरिएंट आया, फिर डेल्टा प्लस वेरिएंट आया और आज ओमिक्रॉन वेरिएंट आ चुका है। सावधानी हमें बरतनी होगी। जैसे प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि जान है तो जहां है, तो देश की जनता 130 करोड़ जनता को सुरक्षित रखना, उनकी हिफाजत करना, ये सरकार का पहला दायित्व होता है। तो हमारी सोच है और बड़े तहकीकात के साथ हमने स्ट्रैटेजी बनाई है। 11 एट रिस्क कंट्रीज हैं जहाँ ये वेरिएंट पाया गया है, उन देशों की सूची हमने बनाई है और जो फ्लाइट्स उन देशों से आएगी भारत में, हर एक यात्री का टेस्टिंग होगा। हमने रेखांकित किया है कि ये 11 देशों से फ्लाइट्स करीब करीब 12 से 15 एयरपोर्ट्स में आती हैं। पिछले तीन दिनों में रात दिन हमारे विभाग ने कार्य करके सारे उन एयरपोर्ट्स में RT-PCR की टेस्टिंग फैसिलिटी, दोनों नॉर्मल RT-PCR और रैपिड RT-PCR दोनों, क्योंकि नॉर्मल RT-PCR चार से पांच घंटा लगता है उसका टेस्ट का रिजल्ट वापस आने के लिए, रैपिड RT-PCR 60 से 90 मिनट में रिजल्ट आ जाता है।
जी।
उसी के साथ वेटिंग एरिया, क्योंकि जितने यात्री आए उनके लिए सुलभ वेटिंग एरिया हो, खान पान की व्यवस्था, ये सब नियम हमने पिछले तीन दिन में 15-18 एयरपोर्ट्स में तय, तय कर दिए।
लेकिन लेकिन जी जी।
मैं समाप्त कर लूं। कल पहला दिन था इस नियम का और हमने अनुमान लगाया था कि इन 11-15 एयरपोर्ट्स में करीब करीब 10,000 यात्री आएंगे एट रिस्क कंट्रीज से, इन 11 देशों से। और कल के आंकड़े ये हैं कि करीब 5,500 यात्री आए हैं इन 11-12 देशों से, इन 15 एयरपोर्ट्स पे, और करीब करीब पैंसठ से 70% यात्रियों ने रैपिड टेस्ट लिया है, मतलब 90 मिनट में वे एयरपोर्ट से बाहर निकल चुके हैं रिजल्ट के बाद, और 35% ने नॉर्मल टेस्ट लिया है। आ, मुझे पूरा विश्वास है कि पहले एक दो दिन तो थोड़ी कठिनाई शायद रहेगी, लेकिन नॉर्मलाइज सिस्टम अगले दो तीन दिन में हो जाएगा। आ, पर थोड़ा, थोड़ी सुरक्षा और थोड़ी मुस्तैदी बरतना ये हमारी जिम्मेदारी है।
लेकिन देखिए, विपक्ष का इस पे लगातार आरोप है कि पिछली बारी जब वे, भी वेरिएंट आया तो केंद्र सरकार ने कंफ्यूजन बरकरार रखा, कंफ्यूजन बरकरार रखा।
देखिए,
और, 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 और आज की तारीख में भी जब हम यहां पर बात कर रहे हैं तो एयरपोर्ट्स पे क्योस बचा हुआ है और दिक्कत यह है कि छह-छह घंटे लोगों को इंतजार कराया जा रहा है, जो बड़ी समस्या है।
तो पहले तो मैं कहूं कि विपक्ष का आरोप है कि हम लोग कंफ्यूज्ड हैं। मैं तो निवेदन करना चाहता हूं कि विपक्ष ही कंफ्यूज्ड है।
लेकिन जब इसको पॉलिटिकल एक्टिविटी बनाया जाता है, इस पर बयानबाजी होती है, महाराष्ट्र सरकार कुछ कहती है, कांग्रेस कुछ कहती है, तो फिर सवाल तब खड़े हो जाते हैं।
नहीं नहीं, आप दोनों, आप दोनों चीजों को अलग करिए।
जी।
कुछ लोगों की आदत है केवल राजनीति करना, उनके लिए राजनीति नंबर वन होता है और देश हित और देश नंबर टू नहीं नंबर टेन होता है।
अब उन लोगों को सुधारने में ना आप लग सकते हो और ना हम लग सकते हैं।
चलिए मैं जी।
हमें हमें देश हित देखना है, प्रगति देखना है, सकारात्मक सोच लगाकर हमें कार्य करना है। कोई लोग ऐसे हैं जो कठिनाई में भी विकास और प्रगति का अवसर ढूंढते हैं, प्रधानमंत्री जी की तरह, और जो, कोई लोग ऐसे हैं जो अवसरों में भी कठिनाई देखते हैं। अब उनकी मानसिक प्रवृत्ति तो हम लोग बदल नहीं सकते, ठीक है।
अब अब जी,
और दूसरी बात जो आपने कही महाराष्ट्र सरकार के बारे में, मैं आपको कहना चाहता हूं, आज संसद में भी हमारे बहुत एक माननीय सदस्य ने मुझे प्रश्न पूछा था कि क्या विश्व में हम एक कॉमन नॉर्म नहीं बना सकते? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और आईकाओ, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के साथ सारे देशों के लिए। लोकतंत्र में हर देश की जिम्मेदारी और हर देश का दायित्व है अपने देश के लिए नीति बनाने के लिए। अगर आप सोचते हैं कि ज्यादा आपको सुरक्षित रहना है तो वो आपका, आप प्रजातंत्र में आपका हक है। अगर कोई देश समझता है कि नियम नहीं रखने की जरूरत है तो वो उनका हक है।
पर यहां तो स्टेट की बात हो रही है।
सुन लीजिए ना आप, कठिनाई है कि आप मुझे समय नहीं दे रहे, ठीक है।
जी। मैं तो पूरा समय दे रहा हूं आपको।
हाँ, वही रूल देश के अंदर लागू होता है।
जी जी।
नियम हमने बनाया है देश के लिए, पर अगर कोई राज्य समझता है कि और कुछ सावधानी उसे बरतनी होगी तो उसे हमें उसका उस उस सोच विचारधारा का भी मान सम्मान हमें करना होगा।
क्योंकि हम कोविड की बात कर रहे हैं और अभी हाल में एयर इंडिया का डिसइन्वेस्टमेंट हुआ, जिसको लेकर सवाल खड़े हुए कि कांग्रेस बनाती थी, नरेंद्र मोदी की सरकार बेचती है। इस आरोप का आप जवाब क्या देंगे?
देखिए, मैं तो एक ही जवाब देता हूं जो मैंने संसद के पटल पर और संसद के भाषण में मैंने दिया है। नेता लोग झूठ बोल लेंगे, पर आंकड़े कभी झूठे नहीं हो सकते। जिस दल ने अपने कार्यकाल में 25 से अधिक सरकारी कंपनियों का विनिवेश किया हो, टू बी एग्जैक्ट निन्यानवे हजार करोड़ का विनिवेश किया हो अपने कार्यकाल में, वो ये आरोप लगाए तो मैं समझता हूं कि it's a little too much.
Congress कहती है ये देश की उड़ान थी, कांग्रेस कहती है ये देश की उड़ान, सवाल सवाल सुन लीजिए, कांग्रेस कहती है ये देश की उड़ान थी, आपने उसको बेच दिया।
Number one, number one, मैं, मैं, तो मैं जवाब देना चाहता हूं, जिस पार्टी के कार्यकाल में यह स्थिति निर्मित हुई है आज, कि आज हमें एयर इंडिया को बेचने के लिए हम लोगों को निर्भर हो रहा होना पड़ रहा है, जिस एयर इंडिया में आज 20 करोड़ रुपए प्रतिदिन का लॉस था, मतलब साल में सात हजार दो सौ पचास करोड़ का लॉस, जिस एयर इंडिया में बत्तीस हजार करोड़ रुपए की इक्विटी सरकार की गई है, सरकार की मतलब आपकी, हमारी, ये इनकम टैक्स पेयर्स का की राशि है, जिस एयर इंडिया में बानवे हजार करोड़ रुपए का डेट है, जिस एयर इंडिया में पचपन हजार करोड़ की गवर्नमेंट गारंटी है,
जी,
जिस एयर इंडिया में आज पैंतालीस हजार करोड़ का डेट बाकी है, मतलब दो लाख करोड़ रुपए, क्या ये पैसा आपका, आपके दर्शकों का विकास और प्रगति और जन कल्याण और गरीबी उत्थान की योजनाओं में और अधोसंरचना हमें में हमें खर्च करना चाहिए, या ये गर्व रखना कि पट्टी आपके कंधे पे है कि एयरलाइन सरकार चला रही है? क्या सरकार का काम है एयरलाइन चलाना या सरकार का काम है विकास और प्रगति और अधोसंरचना और जन कल्याण की योजना चलाना?
जी।
यह प्रश्न मैं आपसे करना चाहता हूं।
अच्छा, ऐसा नहीं नहीं, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, यहां पर तो जिम्मेदारी मेरी है आपसे प्रश्न पूछने की। आप विपक्ष को समझा नहीं पाते या आप समझाना चाहते नहीं है? क्योंकि आरोप ये लगता है कि ये सरकार एरोगेंट है।
देखिए, मैंने तो सदैव कहा है, आज मैंने संसद में भी कहा है, मैं तो सेवक हूं सभी सांसदों का। एक जब एक विषय उठा था और मुझसे निवेदन किया गया था कि आप, मैं हिंदी में बोलता हूं संसद में, तो कहा गया अंग्रेजी में बोलिए, तो मैंने कहा आप अंग्रेजी, आपका आदेश है तो मैं अंग्रेजी में बोलता हूं।
जी।
सेवा भाव के आधार पर ही ये सरकार चल रही है। 130 करोड़ जनता की आशा और अभिलाषा के आधार पर प्रधानमंत्री जी ने ये जिम्मेदारी उठाई है और सेवा भाव के आधार पर उठाई है। और वही एक पद्धति हम सब में वो हर दिन डालते हैं कि ये सरकार सेवा की सरकार है और उसी आधार पर हम चलते हैं।
जी।
पर अगर कोई लोग कि कई लोगों की सोच विचारधारा एक ही ध्रुवी पर है और उसे आप जो चाहे वो आप बदल ना पाए, तो फिर आप करो भी क्या?
बीते दिनों में हिंदू बनाम हिंदुत्व पर बड़ी डिबेट छिड़ गई। आपके फॉर्मर कोलीग सलमान खुर्शीद ने किताब लिखी और उस किताब के बाद बवाल मच गया। उन्होंने बोला कि ये जो BJP और आरएसएस का हिंदुत्व है ये बोको हराम और आईएसआईएस के बराबर का हिंदुत्व है। क्या कहना चाहते हैं आप?
जितनी निंदा मैं करूं उस वक्तव्य का वो कम होगा। इस देश में हम ना भूलें, हिंदवी स्वराज का सपना और सोच और विचारधारा छत्रपति शिवाजी महाराज ने शुरू की थी। ये नई कोई सोच विचारधारा नहीं है इस देश में। लोकतांत्रिकरण भारत भारतीयों के लिए, ये सोच और विचारधारा छत्रपति शिवाजी महाराज के समय से शुरुआत हुई थी। 100, उस समय 130 करोड़ नहीं थे, पर 40-50 करोड़ हमारे देश के वासियों के लिए, सभी समाजों को लेके, सभी धर्मों को लेके।
पर ये पैटर्न आपको लग रहा है?
तो ये जो, तो ये जो हिंदू हिंदुत्व की बात करते हैं, प्रश्न ये है कि मेरा धर्म, मैं गर्व है कि मैं, मुझे गर्व है कि मैं हिंदू हूं, और मेरा धर्म एक धर्म नहीं है, एक दर्शन शास्त्र है।
जी।
वासुदेव कुटुंबक, ये हमारी धर्म की सोच है। और जिन लोगों की सोच और विचारधारा इतनी संकीर्ण होगी, मैं वहां अपना समय व्यर्थ नहीं करना चाहता।
लेकिन एक पैटर्न बन गया जिस पे राहुल गांधी जी ने भी बोला, जिस पे राशिद अल्वी ने बोला कि जो जय श्री राम बोलते हैं वो राक्षस है। मणिशंकर अय्यर ने भी इसी तरह का बयान दिया। क्या आपको लगता है ये यूपी चुनाव से पहले एक पोल पोजीशन है?
देखिए, मैं आपको केवल एक चीज कहना चाहता हूं।
जी जी।
अंत में इस देश में सबसे बड़ा भगवान, सबसे बड़ा जज हमारी जनता है।
जी।
और जनता ने अपना मत एक बार नहीं लेकिन दो बार नहीं लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर दो बार और प्रादेशिक स्तर पर बार बार गूंज के सुना दिया है। कोई लोग ऐसे हैं जो सुनना ही नहीं चाहते, तब क्या करें?